इस दुनिया में हम पैदा होते हैं कुछ करने के लिए, कुछ बनने के लिए अगर हम कुछ नहीं कर पाए, कुछ नहीं बन पाए, तो हमारे पैदा होने का कोई मतलब नहीं कर कर भाए, थान डद पोलाओ मतलब रिलड़ कर घटffen कर पाहित incentive भभन भ affordable, रिल मतल waांare बन्ने नहीं, टát कि्पुड़ already इस जान रिए आक मतलब रिल और भाए पुलिस वालों ने सराहनी ये काम किया है पुलिस वालों के सराहनी ये कारी को हो मिनिस्टर ने तारीश किया मुंबई में सेंट्रल से जो एनस्जी कमांडो मंगाए गया है उन्हें मुंबई के तमाम इलाखों में तैनाथ कर दिया गया है मुंबई में खास दोर से साउधानी बड़ती जा रही है लोगों की भलाई के लिए गरीबी दूर करने के लिए सरकार दिन राद लोगों को बेवकूब बनाती रहती है पुलिस के साथ आख में चौली खेलना हमारे बाए हाथ का खेल है हमारा अगला बार होगा दिल्ली सरकार की कुरसी हिलाने का इससे अच्छा मौका हमें दुबारा नहीं मिलेगा साथियो अब मेरी बात ध्यान से सुनो ये उसी रास्ते का नक्षा है जहां से पुलिस फोर्स की वैन अभी थोड़ी देर में ही गुझ रहेगा 75 किलोमीटर की दूरी पर इंडिगेटर के पास हमारे लोगों ने बम लगाया है किसी भी सूरत में ये टार्गेट मिस नहीं होनी चाहिए चाहे भले ही हमें अपनी चान देनी पड़े मगर वो नहीं बचने चाहिए तुम लोगों को पल-पल की इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी बम ब्लास्ट एक्सपर्ट आकर तुम लोगों से मिलेगा तुम लोग जाकर तैयारी करो मैं आता हूँ बच्चों को ख्याल रखें आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब एक बिश्टरी दो एक बिश्टरी दो हमारा है जन्व भूमी है हमारी शहां से तनेगे है सब वी तो भाई-भाई प्यार से रहेंगे है वी देस्तानी ना हमारा है हमारा है हमारा है हमारा है हाँ बॉस हम लोगों ने गाड़ी अरेंज कर ली है पांच प्रट में हम लोग पहुच जाएगे हमारा है हमारा है प्रट में हमारा है झाल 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 मैंने अपनी गाड़ी की स्पीर को बढ़ा कर, पुलिस वेन से टकरा कर, मैंने पुलिस को आगे जाने से रोका. नहीं तो सारी, फोर्स तबा हो जाती इस तरह से मैंने अपना दिमाग लगाया, और सब की जान बचाई मैंने. आपकी बाहदरी को देख कर, गौवर्मेंट आफ इंडिया ने आपको सिटिजन पुरुषकार देने के लिए, रिपब्लिक दे का दिन चुना है, और राश्पती के हाथों से ये आपको पुरुषकार मिलने वाला है, जैद आपको पता होगा, बधाई हो. ये आवार्ड नियूज आपको कैसी लगी? हाँ, वो तो मुझे भी बहुत खुशी हुई. उस दिन का मुझे हमेशा इंतजार रहेगा. मुझे वैसे आवार्ड की खुशी से बढ़कर, जो मैंने पुलिस फोर्स की जान बचाई, उस बात की खुशी ज़्यादा है मुझे. आपके इस काम से पूरे देश के लोग खुश हैं. आपके इस बहादरी को देखते हुए हमें एक आर्टिकल चलू करने जा रहे हैं. नकसल वादियों का टैक आप पर होने वाला था, आपको पता था? इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो चुपचाब नहीं बैठेंगे. उस वक्त आप क्या सोच रहे थे? आगे क्या होगा उसके बारे मैं कोई नहीं जानता. फिर आप वहाँ पर कैसे पहुँचे? वो क्या है ना? आप इस बारे में कज बताईए हमें? हाँ, बिल्कुल. मेरा नाम भरत, मैं एक अनात हूँ. बचपन से ही मैं अनात आशर में पला हूँ. सो, मेरा बचपन भी इतना कोई खास नहीं गुज़रा. मुझे पाल पोस्के बड़ा किया, इस समाज ने मुझे नई जिन्दिगी दी. इसलिए मैं इस समाज के लिए, हमेशा अपनी जान देने को तयार हैता हूँ. इसलिए, उस दिन मैंने ये हिम्मत दिखाई. फिलाल मैं सौफ़वेयर कंपनी में जॉब करता हूँ. अच्छी सेलेरी, लाइफ सेटल है, I am very happy. मेरे लिए इतना बड़ा घर, इस्टेटस भी सब कंपनी का दिया हुआ है. हमें एक लागर पी चाहिए, रुपिया नहीं ऐसा चाहिए. हमको आइस्क्रीम और चॉकलेट भी चाहिए. तुम लोग हो, हाँ, हाँ, पहले नीचे करो, ओके, ओके, खूल, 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 देता हूँ, यह लोग, चॉकलेट आइस्क्रीम खरीद देना, ओके, एंजोई, बाइ, सी यू, बाइ, हे मान, या, कंप्यूटर गेम खेलने के लिए, कैच, मुझे बच्चे लोग बहुत पसंद है, ऑफिस से आने के लिए, बच्चे लोगी मेरे दोस्त है, एक्सक्रीज रिए, तुम्हें धेर सारी बदाईया, टीवी में, पेपर में, पबलिक में, सब तरब तुमारी चर्चा है, अरे आज कल तो हर आदमी डरफोख है, लेकिन तुमने बहुत हिम्मा अगर मेरी कोई लड़की होती ना, तो मैं उसकी शादी तुम से करता हुआ। मेरे लिए सब कुछ गोई है और उसके लिए मैं हूँ। ओफिस, फ्रेंड्स और बच्चे लोग, किताब पढ़ना, म्यूजिक सुनना, कभी-कभी ये जो हैं इनके साथ खेलना, यही मेरी छोटी सी दुनिया है। झाल, के लाए विए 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 इनके साथ। और यहाँ सुम्या, का इनके स्कूल तो सेर्ट मेरी स्कूल क्यों प्रप्वाइब बच्पाइब यह रख क्यों प्रफ़ तर राव सीट बेल्ट नाव रेड़ी टू टेक ओफ ओके अंकल अंकल एस यान की जीन प्लीज आप क्या करते हो अंकल मैं सोफ्ट्वेयर इंजिनर हूं बेटा आपके विजह से तो महेंका ही बढ़ रही है और आपको रोपने के लिए दैस दस बार कहना पड़ता है हम लोगों को सब्सक्राइब है अगर तुम लोग रोज लिफ मांगो तो मैं रोज आऊंगा है ये लो बच्चों चॉक्लेट्स हैं ये वेलकम कि अंकल अंकल स्टॉप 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 मैं बढ़ा गया कि संभाल के बेटा बाइदी बाइब आपको के दर दरना है बता दीजिए में उधर ड्रॉप कर दूंगा नो थांक्स शहर में बच्छों की किद्नापिंग बढ़ गई है इसने में बच्छों के साथ आई अच्छी ना मेरे पास मेरी खुद की स्कूर्टी है बाइब लालालाला अरे रखो रखो इसे रखो ये काफी मेरे लबर के लिए है ये पानी तुम्हारे लिए लो बच वाए उसको हिंदी नहीं आती मुझे एंग्लिश नहीं आती मगर किरकेट सारे भासा के लोग देखते हैं उसी तरह हमारे आफिस में भी सभी लोग मिक्चर है अब म ये काफी ये आपके लिए है दो मैंने सोचने बार ये लव लेटर आपको दे रहा हूं आप जरा सभल के पढ़िए तुम जिस दिन चश्मा उतार दोगी ना मैं तुम्हारी डूली नहीं होंगा तुम्हारी जो होट है ना होट वो मॉनिटर के मौस की तरह है देखो चश्मा उतारना नहीं पड़ता चश्मा पहनना पड़ता है मुझे चश्मी के साथ बहुत ओफर है क्या आपने बुलाया इन नहीं उसने वह बुला रही है इस ऑल्फीस में सब बुलाते हैं बस तुमको छोड़कर समर्ते हैं तुम कमरोगी एक मिनट आ या अच्छा बोल मतला तुम मुझे बेकुप समझे रहा है ओके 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 हैपी बदे आओ भरत से मिलाता हूं तुमको भराद मिकमिंग सर आना और आप मुछ काम कर रहा है न अरे आना यार अरे सर इस आफिस में मैं पियून हूं न अरे ना अटक बंद कर आना अच्छा-च्छा एक्स्ट्रा अपनी मैडम का आज बद्द्र है आपको पार्टी में बुलाया है यहां आरे यह क्या बतावन दून मुझे अगेले आने के लिए डर रहे हैं तुम्हारी क्या जरूत है क्योंकि बर्थड़े आफर है बाई वन गेट वन फिरी कब आप में हटी नहीं चाहिए इतना तुम डर थे क्यों तुमने जो साहास दिखाया इसलिए न मैं पार्टी देना चाहती हूं और तुम डर रहे हो तुम्हारत से डर रहे हो आप सही कह रही है अरे यार तेरी प्रस्नाल्टी अची है तो हैंसाम आदमी है इसलिए लड़किया तुछ पर मरती है तुछ जान चलकती है इसलिए एक लड़की सेट कर ले और उससे शादी कर ले हाँ इसको इंग्लिश में मतलब अंग्रेजी मे मिली है खूबसूरती मिली है इसलिए मोटापा ज्यादा चड़ गया है मतलब मतलब चर्बी रुक रूप आप कैसी है मुझे ने पहचाना उस दिन कार में लिफ्ट छोटे बच्चे किरने पर उस दिन वहां मिले आज अचानक यहां मिले सरप्राइजिंग ना आप शॉपिंग करने आई है क्या खरीदा इतने बड़े मॉल में आकर आपने यह खरीदा ओ आज आपका जनम दिन है मैंनी मैंनी हैपी रेटेंस आप दे नहीं थोड़ी दिर आपका मुप बंद करने के लिए है आप क्या आप क्या हुआ क्या अचया ही लड़की को अठी Mae मैं उसे बात करता हूं तो वह बात नहीं करती है, नहीं बात करती है, नहीं बात करती है, तो बत करो, मैंने उसे बात करने की कोशिश की, जवाब नहीं दिया, पूछा कैसे हो, जवाब नहीं दिया, वह अपने आपको समझती क्या है, लेकिन ये बताओ कि मिले कहा, अरे वही चुम्मा भी देगी तुझे चुम्मा तेरे भी मैंने वापस से कोशिश की हेलो आप शॉपिंग करने आई है क्या अरे बात कने का मौका ने दिया मुझे लाली पॉप गुसा दिया लाली पॉप यृपिंति भी कुस्ट्रिय पास कुष्ण गुछ तो हा कुछा तो है कुम्मा दिया है करें लीपण करें ही है कुछ तो है कुछ तो है लाली पॉप उप इनको स्कूल फंक्शन में बुलाया और यह गंते बाद आ रहा है इनको तो कोई डिसिप्टिन नाम की चीज़ी नहीं है अच्छा तो थैंक्स थैंक्स तो मैं कहूंगी अगर आप लिफ्ट देंगे तो आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है यह सब हमारे कॉलोनी के बच्चे हैं अच्छी आज मेरी स्कूटी में प्रॉब्लम हो गई है प्लीज गेट थैंक्यू अब आप चले क्या हुआ हम लग बारिश में भीग रहे थे और यह मस्त अब आप आप अधायम भारत मैं एक बड़ी सोफ्वेर कंपनी में इंजीनियर हूं समीरा फैशन डिजाइनिंग कोर्स कर रही हूं कि आपकी हिंदी इतनी शूद्ध नहीं है आप कहां से आई है हिंदी ठीक नहीं है क्योंकि मैं बैंगलॉर से हूं फादर रेटायमेंट के बाद स्टडी कोर्स के लिए मुंबई आई हूं इफ यूंट माइंड आप वेरे घर पर चल कर कॉफी पी सकती है यह बच्चे लोग भी बहुत खुश हो जाएंगे इस अल्रीज सिक्स थर्टी में एक्स टाइए ओके ती घर में आई ना तो भगवान जी ने उपर से फोटो कीचा है अब चल अंदर आजो अंदर आजो मिश्या तो छुषक एख सब्सक्राइब कर जाए नहीं तो 16 कि यह को व्यावेर ती अशुषिंच था व्यावन थैंक युगन कि यह जी कि यूटे हैं कि कि अब भूग लग रही है भूग रही है क्या अब भी मैं नूडल से नाथ और यह कोई बात नहीं मैं कुछ नया ट्राइकर करके बना कराती हूं आइ रड़ी मेरा है थोग लेग दिये जल्दी ऐले खालाव चलाव चलाव थाव ओ वाव यह तो मेरी पसंद है यह तुम्हें कैसे मालूम पड़ा सच बताऊं मैं माईन रीडिंग कर सकती हूं मैं मजाग कर रही थी आच्छली मुझे बस यही बनाना आता है आज का दिन मैं जिन्दिगी में कभी नहीं भूल सकता हूं क्योंकि कोई लड़की मेरे घर पर पहली बार आई है तुम इसका मतलब आप मुझे लड़की नहीं समझते हैं ना को तुमको इस्पुन चाहे ना लो जल्दी कहओ ज़ जया ज़ो जो ज़ो एक पर दो आपका फोन नम्ब तो दोना नाइन नाइन टो सिक्स एट थ्री श्क्स नाइन अंकल दीदी का नंबर तुम्हारे फोन में सेव कर दिया बाई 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 मैं भी चलती हूं आप जा रही हो थेंक्स फॉर और गुड फूर यह मोस्ट वलकाव चलिए बाई मैं आपको छोड़ देता हूं फिर वापस बारिश बारिश का मौसम है तो बारिश रोज आ सकती है यह मैं भी आँख खुल कर इंतिजार करूंगा वैसे यह मौसम तो बना है क्या वह तेरे लाव मैंटर का वह प्यार में पागल होने वाला है पर्सनल प्लीज एक्स्कूज में कबाब में हट्डी कहां से आ जाती है यह लोग दिस इस वार्यू यह लाव बॉक्स लाव बॉक्स येस इतना चोटा क्यों है यह दिखने में चोटा है लेकिन यह है देखते हैं यह क्या कच्रा जैसा बना हुए इसको कच्रा मत बोलो नहीं तो मुझे हाट अटाइक आ जाएगा देखो यह तुम्हारा खाए हुआ चौकलेट का कबार आइसक्रीम पालर में खाई हुए आइसक्रीम का खाली बॉक्स यह वह कंगी है जो तुम रोज ऑफिस म मैं सभाल के रखा हूं यह रहारा मैं यह सीड़ी कैसी है तुमने पार्टी में पीकर मुझे बहुत गाली दीती ना उसको मैं शूट कर लिया हूं और मेरी जानकारी की बिना तुम्हें वीडियो ले लिया तुस्ते संभल कर रहे हैं ऐसा मैं सब से बोल दूं की जाने दू यह जूस भी तुमने पिया था ना इसे क्या हो गया क्यों टेंचन में बैठा है अरे क्या बात है बताओ बताओ समीरा समीरा रेड़ी यह फिल्म के हिरोईन है तुसे ज्यादा दिख रहा है वो नहीं है समीरा ग्रवाल समीरा मेनन एकदम 25 परसेंट अरे कोई बात नहीं है एक प्नुटर को अश्वारिया बच्चन मैं ललन सी माई लव परसेंटेज 95 परसेंटेज अरे यार इस सिस्टम पर भरोसा मत रखो मोबाइल पर भरोसा रखो एक दम सामने बात होती है आमने सामने एक प्नुटर को अरे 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 तो सही च्लेक्ण हो रहा है रूप क्या कह अज़ा राए तू अरे तेरा लॉट मिस नहीं होना चाहिए इसलिए इसलिए मैने मैंने मैं इसकॉल किया है हां यह एक आईडिया तेरे जीवन को बदल के रख देगा टंक-टड़ांस शी ऑन दा लाइन फोन गया कुछ तो है कुछ तो इसमें कुछ तो बात है कुछ तो है कुछ तो बात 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 है कु जाने जाना है ये कहना मेरे दिल में ही तुही रहना तुही खुशिया तुही दुनिया मेरी आखों में तेरा सपना संग रहता है जो तेरा जट जाता हर अंधेरा तुही हम सफर है मेरा दूर मुझे से तू न रहना तू इस जहां की नूर परी है तू ही मेरी है दुनिया है तेरे लिए ही मेरा जीना तेरे लिए ही मरना जाने जाना है ये कहना मेरे दिल में ही तू ही रहना तू ही खुशिया तू ही दुनिया मेरे आखों में तेरा सपना तेरे भी न थी सुनी सुनी दुनिया तेरे आने से है रोशन ये जहाँ भी न तेरे कही न मुझे को चैना प्यास बुझाती है आकाश गंगा नैना दिल में है खुशी कि संग तू है ना लग रहा मुझे सितारों पे मैं उड़ रहा पूलों में तेरी है खुशबू चांद में तेरा ही जादू सच है या कोई है ये सपना मुझे को तू या कि ये कुछ भी आयना जाने जाना है ये कहना मेरे दिल में तू ही रहना तू ही खुश या तू ही दुनिया मेरी आखों में तेरा सपना कि बहुत कम समय में हम कितने करीब आ गए ना कि समीरा तुमने कभी भी किसी से भी प्यार किया है कि वह क्या है कि मैं एक लड़की से प्यार करता हूं समझ मनी आ रहा है कि मैं उसे कैसे बता हूं तुम कुछ बता हूं ना डारेक्ट प्रपूस कर दो अगर वो नहीं मानी तो कोई चांस ही नहीं है तुम तो सबको पसंद हो तुम जैसा पती पाने वाली लड़की बहुत ही ज़्यादा लगी होगी आई लव यू समीरा क्या हम शादी कर सकते हैं विल्यू मैरेज मी प्लीज डेट बता दो मैं इंतजार करूंगा मैं भी वही सोच रही हूँ अचली मेरा फाइनल प्रोजेक्ट खता होने में अभी छे महिने का टाइम बाकी है अगर हमने अभी शादी की तो शादी के बाद वो ये मतलब ये कि तुम सुहाकरत की बात कर रही हो तुम उसके बारे में चिंता मत करो तुमारे फाइनल प्रोजेक्ट के बाद प्रोग्राम रखते हैं मगर हम शादी तो कर लेते हैं अब शादी कर लेते हैं प्लीज मैं तुमको डिस्टर्ब नहीं करूंगा ओके अगर ये बात है तो थैंक यू थैंक यू सो मच एक काम करते हैं रजिस्टर मेरीज करेंगे तुम्हें कोई दिक्कतु नहीं है आपकी मर्जी कि अइग आपकी मैं तुम्हें जोडी लाया हूँ अइटुम्हें आपकी मैं तुम्हारी जोडी लाया हूँ एँगे अब तो तुझे समझ में आ गया होगा कि मुझे भी एक पातला चाहिए Anyway, I wish you happy life तो ही है मेरा सजना सवरना तेरे प्यार से है मेरा निखरना तू ही है मेरे होटों का हसना दिल में धरकनों का तू ही धरकना कैसे मैं कहूँ प्यार दिया कितना समंदर में भी पानी नहीं जितना दिल में प्यार की सरगम तू नहीं जगाई है सनम तेरे खोशबों से महका है मेरा तन मेरा मन ये जीवन सजना जाने जाना है ये कहना मेरे दिल में ही तू ही रहना तू ही खुशिया तू ही दुनिया मेरी आखों में तेरा सपना संग रहता है जो तेरा जट जाता हर अंधेरा तू ही हम सफर है मेरा दूर मुझे से तू न रहना तू इस जहां की नूर परी है तू ही मेरी है दुनिया है तेरे लिए ही मेरा जीना तेरे लिए ही मरना जाने जाना है ये कहना मेरे दिल में ही तू ही रहना तू ही खुशिया तू ही दुनिया मेरी आखों में तेरा सपना कर दो कर दो भावी यह हमारा नया अपार्टमेंट है यार तुने जिससे प्यार कि उससे शादी किया जौब में प्रमोशन भी हो गया तु यह फ्लेट खरीद ले तेरा सब काम बन जाएगा तु मेरे काम की बात कर रहा या कभी शंगी क्या दलाली मैंने यह व्रेंड के नाते इतना अच यह सीता कौन है नमस्ते आप कैसे हैं आई यह मेरा फ्रेंड भरत है यह भाबी जी शीज माइब नमस्ते चलिए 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 कहां तो चाहिए प्रताब जी हम जाके देख लेटें जानवरी में जब तुझा आवार्ड मिलेगा तो तुझ सीधा लेकर यहां आ जाना यह हमारा नया फ्लेट है वाकरी महुत अच्छा है बहुत अच्छा है यह यह बैठने के लिए ठीक है अंदर आईए यह कीचन है जहां पर आप खाना बना सकते हैं वाश्टू साथ के हिसाल से यह बेडरूम सोने के लिए मैं बादरूम देखके आता हूँ एक वbly पार। करूँ लग खो पूँ ले 앞र एह करूँ को पीर एह हेओ मों है मुख्यदर हुग खार ये आग खार से सान जूbas करने करने दूना ऐ भुण खार ही पार मुख्यदर डूड वु हिजखके देर है जूधर दीसकी NA पाग गया लगा तो नहीं ठीक हूं शॉयो ओके अरे शॉरी सर इससे पहले यहां ऐसा कभी नहीं हुआ यह कैसे हो गया हमें खुद नहीं पता है नो प्राब्लम चलो कि अगे में अगे जोना कुछ अगे क्या में क्या मैडम अब कभी भी अपने ख्यालों में खुजाती हो आपको प्रेजेंट में भी रहना पड़ेगा प्रेजेंट इस गॉड्स प्रेजेंटेशन राइट सुबह जो कुछ हुआ वो सुच रही हो उसे भूल जाओ वो सिर्फ एक एक्सिजेंट है उसका ध्यान करके तुम क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रही हो कि तुम बहुत ही सुंदर लग रही हो किस करने का मन कर रहा है कि पहले तुम दूर रहके डिश्टर्ब करती थी और आप पास आकर भी तुम मेरे बारे में क्या सोचती हो तुमने मुझे बताया नहीं आप मुझे पसंद हो इसलिए तो मैंने आपसे शादी की है ऐसे नहीं मैं कुछ सवाल पूछूँगा और तुम्हें उन सवालों का जवाब देना पड़ेगा ओके ओके क्या मैं सुंदर दिखता हूं अम अ हां अब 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 आबरेच तैन में से फेट अब मेरी अख्छा अ कबारे बटा हो एक справ पर्फ्ट थेन में से थेदम्हें घ्म्हें तान्क यू都ं कियूं मेरी बाठकीट's sense of Ņहμ अब तो जस्ट आवरेज, टेन में से फाइव, वेल, क्या मैं रोमांटिक हूँ, वो क्या है, वो तो कुछ भी नहीं है, अगर मैं सच का हूँ, तो जरा भी नहीं हो, जीरो आउट अफ टेन, मतलब मैं रोमांटिक नहीं हूँ, पता नहीं, मुझे तो ऐसा कभी नहीं लगा, मैं रोमांटिक नहीं हूँ, यह, okay, I love you, यह भी नहीं है, I love you, यह भी रोमांटिक नहीं है, oh god, तेरे कुप, मैं रोमांटिक नहीं हूँ, मैं रोमांटिक नहीं हूँ, अरे, बुलाओ यार, उसको जल्दी बुलाओ, अरे, उस मैनेजर की एक नहीं, चार-चार दुकाने है, समझे, ओ भाई, हाँ, हलो, एक फोन करना है, थोड़ा बाहर आएंगे, अरे, मुझसे इस एरिया में सभी ड़ते हैं, समझे, अर्जेंट कॉल है, थोड़ा समझो, एर, जब कर, हाँ, हाँ, मैं हूँ ना, तू डर्णा नहीं, हाँ, हाँ, हे, निकल, बाहर निकल, बाप का राज है, क्या, चल निकल यहाँ से भाग, भाई, अब अपने पास वक्त नहीं है, हाँ, इस बार अपनी टार्गेट मिस्ट नहीं होनी चाहिए, हाँ, बाई, किसी भी सूरत में इस बार मिस्ट नहीं होगा, अब बच्दना नहीं चाहिए, बाई, और वो तो किसी भी हाल में नहीं, ठीक है, हाई, हलो, वन सेक्ड, हार्डवेर इंजीनियर है काम, वाट भरत, मैरिड लाइप कैसी है, आई नू, उस दिन मैने आप दोनों को देखा था, यू आप ने बेट फोर इच अधर, शी बेरी लग्की गर्र, तभी तो तुमाही लाइप पार्टनर बनी है, वो, बुझे भी यही फिल हुआ कि, शी बेरी लग्की फोर मी शीर, स्वीट सर, किस खुशी में, टुडे नमंबर 19 सर, स्टाफ और लेडिस स्वीट गिविन सर, यह इंगलीज का भारता क्यों बना रहे हो, आज का दीन हमारा है सर, इस्टूपीट, वाट डे टुडे, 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 नमंबर 19 सर, इंटरनेशनल मेंस दे सर, तभी तो ल प्रोब्लम अपका प्रोबलम एपका सिस्टम प्रोबलम ओके हो गया, आप चलेंगे सर, ठीक है सर, मैं चलता हूँ बारत, सर प्रोजेट कम्पलिशन डेडलाइन फास्ट अप्रोचिंग ये सब उन सेडूल है ना आइम राइन अन्यू ब्वाइड और वेला है डान टो वरी सर ग्यूद थेंक्यू सर अलो अजय तुक्यू बीच में डिस्टरब करता है चलो अलो अलो यस या गुड मॉर्निंग या टेल मी या टेल मी ओ वर्क इस ड़न या या आई विल गेट बैक यू सिस्टम ओन करना है या तू बहुस के सामने क्यों हस रहा था तू बहुस के सामने क्यों हस रहा था तू बहुस के सामने क्यों हस रहा था तू बहुस के सामने क्यों हस किया ड्रामा करता है तु ललन क्या हो ललन तो घप रहाँ रही तो नहीं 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 कुछा ताँ अब ठीक है ना अरे सब ठीक है यार यह सब क्या हो रहा है उस दिन वहां अपार्टमेंट में गुआ और आज यहां अकर मैं स्विच ओन करता तो क्या होता ऐसा मत बोले यार वो शौक तुम्हें न लगके मुझे लगा इस बात की खुशी है मुझे दोस्त ए तुझे याद है मैं बच्पन में अनाथाशम के बाहर बैठ कर रो रहा था तभी तुने मेरा हाथ पकड़ा था तुने अपना खाना मुझे खिला के मुझे नया जीवन दिया और उसके बार जौब दिला के मेरी मदद की और आज फिर तुझको एक बात पता है तू अप मैं मर जाता संजा क्या अचे में डारलिंग देखे यार लव यू आओके देख समांगे यू यू प्लीज एल्प मी तू इस बोलो प्यार करने वाले से शाधी करें तो जिन्दगी खुश हो जाती है तूने सही कहा हाँ येस समीरा के आने के बाद life change हो गई येस समीरा मेरे लिए सही life partner येस समीरा भावी आपको असली जीवन साथी मिला भाई डार्लिंग बोलो डार्लिंग मैं तुमसे एक बात पुछू मैं गलत नहीं समझूगा बोलो ना तू गलत तो नहीं समझेगा ना न सुहाग रात कैसा था यार एक्चुली हम उसको वीडियो शूट करके दिखा नहीं सकते ना इसलिए तुम बताओ मैं उससे लिग लेता हूं पहले तू शादी कर पता चल जाएगा शादी से पहले पता चले तो ज्यादा मजा आता है बिल्कुल नहीं शादी के बाद जानन चले होगी यार मैंने थो पहले है अरे तुम्हारी शादी नहीं आपनी शादी की बात कर रहा हूं मेरे दोस्त मेरी झाल बहुत कांस्टेंटिशन से प्रेंटिंग कर रही हो इसका मतलब मैं कुछ नहीं करूंगा मुझे दो दिन से तुम पे थोड़ा थोड़ा शक होड़ा है देखो तुम मुझे बहुत परेशान कर रही है ये शक शादी के दो दिन बात होना चाहिए अभी नहीं भरत ए तुम गंदे आदमी हो क्यों मैं पसंद नहीं हूँ भरत तुम ने पासो के पिलपन ए मेरे पास मता हूँ मेरे पास मताँ शादी होगी फिर क्या वाल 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 कोफी समीरा एक बात कहुं कम सकम कॉफी कैसे यह तो पूछलो कैसी है अच्छी है, बहुत अच्छी है, वैसे आज मेरा ओफिस में प्रेजन्टेशन है, आने में कुछ देर हो जाएगी, ओके? ठीक है, नो प्रॉब्लम, मुझे भी अपना बहुत सारा काम फिनिश करना है, ओके बाई, बाई बाईचे बाईचे심 blooming अपना है, लिस वे में करने लाईचे जजे को एम करना है, बहुत अच्तितों करना पे जए त certaines को प्रॉब जाएब ції अ मुगम झाल झाल कुछा नहीं हुआ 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 है तीन दिन के बाद आपको डिश्चार्ज मिल जाएगा मगर एक हफते तक पूरा आराम करना पड़ेगा बेट से नीचे भी मत उतरिएगा ओके टेक क्यार ओके ठीक है ममी जादा चोट नहीं लगी है आप टेंशन मत लीजिए यहां तुरंत आने के भी जरूद नहीं है ओके बाइए है मैं इदर चोट लगी है ना ओधर नहीं इधर क्या हो गया कर रात को बाराबजे बारा बजे दी का सर्प्राइज देने के लिए क्या करने के लिए हमारा रोमांट्रील खोड़ की तरह बंगले में आया जोर की तरह दो अरे ये रोमांटिक हीरो रात को बारा बजे अपने वाइब को बिश्च करने के चकर में पहर दोड़ लिया अरे ये आइडिया तुमारा था या इस बच्चे का था कि अनुसार इस ब्लास में अभी तक दो लोग मारे गए हैं जिसमें प्रेमी युवक और युवती थे और तीन लोग घायल हो गए हैं इस ब्लास में अतंपादियों का हाथ होने के काफी संबावना है इस ब्लास्ट के इंक्वाइरी हो चुकी है लेकिन अभी तक किसी के पकड़े जाने के खबर नहीं है मगर बहुत ही जल्ड इस ब्लास्ट का पर्दा फाश होने वाला है यूँ किसी बिया इंक्वाइरी कर रही है इस सब क्या हो रहा है? ते बाहर निकलना मुश्किल हो गया है अरे क्या हो रहा है अरे दर बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया है ऐसा करने थे कि अनकी तकलीप दूर हो जाएगी कि अज़े घंच अज़े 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 जब आ ज़े चुछ आप अज़ेश को आप अज़े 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 कंटेक्ट करो कुम आन, क्वेक ओके सर, खान साब, पॉन फोर यू पहले खुदा, लाउट कर बात करते है आउट साइड में बॉम ब्लास्ट किया, दोकी मोद, ये विशे कोई मामूली विशे नहीं लगता सर, इसके पीछे कोई बहुत बड़ी वज़ा होगी सर, राइट, यॉर राइट मिस्टर खान, उसके कुछ पार्ट जो हमें मिले हैं, उससे हम पता लगा ही लेंगे, उसके बाद कुछ कारवाई हम आगे बढ़ाएंगे, सो हर कदम पे हम लोगों को साउधानी से रहना होगा आई विल दू माइश्ट साब और गुनेगार कभी नहीं बचना चाहिए, खान साब, मुझे एक सिम कार्ट मिला है सर, ये डेफिनेटली मोबाईल ब्लास्ट है ऐसे ब्लास्ट डेली में हुआ था डेली के ब्लास्ट में मोबाईल रिंग हुआ था और उस रिंग से सर्किर क्लोज हुआ और ब्लास्ट हो गया मगर इधर फोन रिसीब के बीना ब्लास्ट नहीं होता फोन रिसीब करने पर ही ब्लास्ट होता है इधर देखिए सर, वो लबर्स आ रहे हैं बाहर से किसीने फोन किया तो नीचे की रिए मोबाइल को उसने उठाया और फोन को रिसीब किया इमेडियेट ब्लास्ट होगा सर्शू ये ब्लास्ट रिंग बजने से नहीं बल्कि फोन रिसीब करने से ब्लास्ट होता है यही बात है ना एक्जक्ली सर्व रिंग करने वाले ने ब्लास्ट के आसपास से खड़े होकर कोपरेट किया होगा कि नाइन पीम जिस रिपोर्टर ने ब्लास्ट शूट कि आप रिपोर्टर को गुलाई है आज साब बाउम ब्लास्ट हुआ वहां पर आप क्या कर रहे थे डिटेल्स में बताईए मुझे सर वो जगह लवस का अड़ा बन गया था कि यह सीडी है कि आउटफिट में लवर्स इंटरनेट में सेक्स कॉल सेंटरस लव छे इसको छोड़कर हमारे देश में और कोई काम नहीं है क्या एनिवे आपकी जुरूत पड़ी तो आपको बुला लेंगे यू केन को कि सर हुआ है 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 सर अबना टी यार्पी बढ़ाने के लिए यह टीवी चनल्स वाले भी ऐसी ऐसी जगह पर पहुंच जाते हैं कि आप पूछिए मत सर यह मेरा शाग है सर आज कर लोगों ने अब मैं दिसे जोड़े से पुछती हूं हाई कि देखा आपने हर प्रेमी का अपना अपना दर्ग है सब प्रेमी अपने आप में कोय हुए है किसी को अपने परिबार की परवा नहीं है सब अपने प्रेम की चाहत रखते है सच है ना माइट करू को कुइक आगे ओके स्टाफ ओन सग़ देवाइन स्टप जूम यह देखो यहाँ भी एक कार खड़ी है नोट दकार नम्म एपी जीरो नाइन एम सेवन एट नाइन वन प्लास्ट होने के तुरांद बाद काड़ी निकल पड़ी जी गोएंड फाइंड दिटेल्स पास्ट कमान रॉन सर्व ब्लास्ट के साथी इंवेस्टिगेशन करेंगे यह खाल साब यह रही गाड़ी की डिटेल्स इसका नाम है भरत फ्लाइट टंबर फोर्टिन नाइन त्रोट हाइलेंड पार्क कॉंबई अगर इसका हाथ है तो यह बचेगा नहीं सब्सक्राइब भरत भरत कल भी क्या आई तो में जी आपको क्या चाहिए मुझे एक न्यू कनेक्शन चाहिए जो चाहिए ओ मिलेगा आई मीन आइडिया सिमकार चाहिए मैं अभी देता हूँ आइडिया सिमकार जरा लाना ओके सर योर स्वीट नेम प्लीज सोनिया नोकिया अरे यह तो मोबाइल मेरे जैसा है वाट अरे नोकिया नोकिया अरे तुम्हें भी मुवारक हो कितना अच्छा मोबाइल है हाथ भी गरम है पहले तुम्हारे पास क्या था सर सिमकार अभी लोके देना था यह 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 किको तुदिया मेंकिको दियाओ तुझे भी दूझे चल नेकल आज यह करो क्या डायल नमबर लगाँ उसका नमबर हलो क्या चाहिए मुझे शिमकार चाहिए कौन से कंपनी का चाहिए कोई भी कंपनी ओ परवा नहीं लेकिन fancy number होना चाहिए और हाँ six number जाता हूँ ऐसा मिल जाएगा ना बहुत खास लोगों को देता हूँ इसे घर पर ही बनाता हूँ बहुत sexy है मैं भी sexy हूँ ये लो इसको रखो thank you मेरा number इसमें है भूल मत जाना लेकिन पहले proof तो दो किस लिए इसके लिए नहीं है तुम जैसे हस्तिनाओं के लिए कोई पुरूप नहीं चाहिए naughty boy no no kya boy connecting lady तो हम चले क्या guest house जाकर बियानी खाएंगे फिर खेले खेलेंगे और क्या मैजा तो मुझे भी करना है बियानी खाना है आता हूँ आता हूँ तेरी लवर रोज दर आती है तुसे मिलने और मुझे मिलने मैं तुम्हे बताना भूल गया मेरा प्यारे स्ट्रांग हो गया स्ट्रांग या पाप रहे excuse me मैं एक घंटे माता हूँ गारंटी है आने की तू ये काम कर सौनिया को फोन कर बाद में C.P.I. आफिसर खान प्लीज बैठी है सर बैठी है सर ये क्या एक्सिडेंट हो गया नई बात्रूम में गिरने से कहा पर घर पर ओ आई से कब पर्सो पर्सो मतलब 29th night आउस्पिटल में तुम कब एडमेट हुए 13th morning morning 7 o'clock morning 7 o'clock हाँ लेकिन ये सब आपके पूछ रहे हैं हमने तो कोई कंप्लेंड नहीं की देखो जमाना कितना डेवलोप हो गया है पहले तो चोरो को पकड़ने में छे माईना लगता था मगर अब कंप्लेंड से पहले फ्यूचेर में इंसिडेंस होने से पहले CBI पहुचेगी अपको किसने बरती कराया है नहीं सर और यू शोर शोर बट सर ये सब आपके पूच रहे हैं परपस नहीं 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 जो जानना चाहता था शाहिद वो बाद में पता चले सो, कुल मिलाकर उस समय आपकी गाड़ी आपके घर पर थी, किसी ने यूज नहीं किया, यही कहना चाते हैं न, हम, साइन प्लीज, साइन कीजिए, जो आपने कहा है, वो ही है, क्या आप नशा भी करते हैं? नशा, क्यों क्या बात है? ओके, ओके, आप भी विटनस का साइन कीजिए, प्लीज, कितने दिन का बेट रिस्ट है? आज यहां से दिस्चार्ज हो जाऊंगा, और आज दिन कर पर बेट रिस्ट करना है आप तो, सौफ्ट्वेर गाइज हैं, लकी पीपल, हॉस्पिटल में बेटे बेटे काम कर सकते हो, सी यू अगें, बाई सर, ये कहता है कि इसकी गाड़ी घर पर थी? इसको नहीं पता, इसकी गाड़ी वीडियो में शूट हो चुकी है लेकिन बाउम ब्लास्ट के समय, ये और इसकी फैमिली हॉस्पिटल में थी, ये हॉस्पिडल का कंफर्म रिपोर्ट है इसने कहा गाड़ी किसी को नहीं दी, फिर ब्लास्ट प्रेस्ट पे इसकी गाड़ी कैसे पहुंची? वो क्या है न, गाड़ी को पैर आ गया था, सर ये जूट बोल रहा है, हमें बिलकुल साफ पता चल रहा है सर ये जूट बोल रहा है, इसका फैसला में तुरंट नहीं करना चाहिए, हो सकता है किसी ने चूरी से गाड़ी को यूज किया हो, या ये ब्लास्ट, शायद भरत नहीं खुद अपनी मर्जी से करवाया हो जैसे तुम कह रहे हो कि भरत ने अपनी गाड़ी किसी को दी होगी, ये बात हमें नहीं बताई मुझे पक्का यकीन है, उस ब्लास्ट और उस गाड़ी के बीच में जरूर कोई ना कोई संबंद है उसको अरेस्ट करके दो चार जहपड मारेंगे तो सब उगल देगा सर नो नो नो, हम ऐसा करेंगे तो हमारी इंवेस्टिकेशन यहीं खत्म हो जाएगी भरत और भरत से कनेक्टेट लोगों पर हमें नज़र रखनी पड़ेगी हर जगा उसकी निगरानी करनी पड़ेगी यह इंफर्मेशन लीक नहीं होनी चाहिए, वो मिस नहीं होना चाहिए सिर्फ हमारे साथ नहीं, कभी-कभी ऐसा किसी के भी साथ हो जाता है भी केलफूल जी लेट्स गो मैं तो हॉस्पिटर में फिर मुझसे पूस्ताज क्यूं कर रहे थे और बोलके गया सौट्वेर में काम करता है यहां बैठे बैठे कुछ भी कर सकता है मैं समझा नहीं इसका मतलब एक बात बता वह स्पेशल मेरी गाड़े के बारे में क्यूं पूस्ताज कर रहे थे यही तो मैं भी नहीं समाझ पा रहा हूं मुझे तो लग रहा है कि हॉरर सिनेमा थ्रिलर सिनेमा किसी थेटर में बैठके देख रहा हूं मुझे ढल लग रहा है लेकिन बस डिसकुशन बाद में पहले दवाई ले लो हूं आज सामीरा रुको रुको ये दवा है ना इसे भी डॉक्टर ने दिन में दो बार खाने के लिए कहा है यही बात पूछनी थी तुमने पूछी हा मैंने पूछा एवरिटिं इस ओकी कि अले तुझे सीविया इन्विस्टिगेशन की बाते भावी को बताना जरूरी है क्या भावी परिशान हो जाएगी उन्हें और लेने के लिए तू उनको दिल्ली भेंज दे समझा मैंने कुछ ने किया मुझे बत्वार कि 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 अनुद्ध पूब कर दो पर दो पर पर दो पर जो युद्ध कर दो रहे हैं एक गंड़े का आराम चाहिए क्या कहां ő whole engineering text but ज be आरे किस यूत को सिम काड दिया मेरे किस इसकी सिम काड दिया पता नहीं पता दू जी घुर मुझे कुछ नहीं पता है अरें पाव रहाए मैंने कई लोगों को सिम कार्ड बेचा विल मैंने बढ़ा मगर उधर से कॉल नहीं है क्यों रहे सब स्विच ओफ आ रहे हैं नहीं सबका चालू है फिर एसमेस क्यों नहीं ट्राइ करता है उसको भी जबब नहीं आता हां हां एक काम करो तुमारे मेमोरी कार्ड में जो जो सिम इसने कुछ बताया है अभी तक मूह नहीं खुला है इसको उल्टा लटकाएंगे ना तो सारा सच बाहर आ जाएगा आए यू को यह बात दामा जी समीरा को नहीं बता सकेंगे इसलिए आप ही बताता हूं आफिस में तेरी ज्यादा जरूरत है वो सब तू संबाल ले यार भावी आ रही है उनसे पुछो रुख पुछ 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 आर यूड़ी समीरा नो मेरी बात महनो समीरा मैं नहीं जाओंगी नॉन नेगोशियेबल ओके फिर क्या करें दिस इस दा मोस्ट आवर्टेड मोमेंट ओफ माई लाइ और वैसे भी मुझे अवर्ट फंक्शन का कोई आइडिया नहीं है मैं बता दूंगा ना अंकल के लिए हम है ना ललन तुम भी तो जा सकते हो या अंकल आप इसी तरह की बात कर रहेंगे क्या स्कूल फंक्शन में कोई भी चला जाए अवर्ट जिसका उसको जाना होता है न महारे पास आने की वज़े से है या या मेरी वज़ा से ओके मेरी वज़ा से लेकिन फिर भी मैं नहीं जाूंगी प्लीज समीरा प्लीज तुम जाओ ना अगर छोड़ दिया तो यह लोग छोड़ दिया है लेकिन मेरे एक शर्थ है मेरे आने तक ललन आपके साथ रहेगा यह शर्थ है यह तो वैसे भी मुझे छोड़ नहीं सकता अगर छोड़ा तो मैं इसे बहुत मारूंगा डाउन डूरी तो वेल ड़न ओके गुद इवनिंग सर वेरी गुद इवनिंग लास्ट यहर के भरत के लैंड लाइन और मोबाइल के इनकमिंग और आउटगोइं कॉल के लिश्ट है सर है विलूक सर आइसी अनुधिं इंट्रेस्टिंग नो सर बट रिसेंटली भरत और उसकी वाइद सोनिया और फ्रेंड लल किया था उसका कुछ सुराग मिला नो क्लू बट एक छोटा सा डाउट है सर किसी ने भरत का सहरा लेकर बॉंब ब्लास्ट कराया होगा इस बात के जादा चांसेस हैं सर इस तरह की पॉसिबिलेटी हो सकती है मगर विदाउट इंफरमेशन हम कुछ नहीं कर सकते हैं यह सर य आपकी ही वज़े से ना हां वो डॉक्टर ने भी बेड रेस्ट बोला है मगर आप तो दर्द भी नहीं हो रहा है आपकी अच्छी एक्सरसाइस बॉड़ी है ना फास्ट इकप भी हो गई यह लगता है अगर आप ठीक हो गए हैं तो आप ही जाए ना मैं रुक जाती हूँ नो नो डॉक्टर की बात तो माननी पड़ेगी और वैसे भी तुम मुझसे अलग तो नहीं हो ना तुम जाओ ओके तो यू टेक केर हां कि अपने भरत के बारे में जानना चाहते हैं क्या है सर उस अनाथ आश्रम का क्या नाम है जहां से पले बड़े हो तुम लोग नेता जी अनाथ आश्रम पंचगनी देट्स राइट मैं भूल गया था है थैंक्यू सर और क्या पुछना चाहते हैं तू किदर चला गया ए वो सीवी याई ऑफिसर खान है ना वो हमारे ऑफिस आया है कुछ इन्फॉर्मेशन के लिए तेरे बारे में भी पूछ रहा था खान बलास्ट में मेरा ना ऐसा कैसे ठीक है तू तु तुरंत आजा ए क्या रहे एरपोर्ट भी जाना है भावी को छोड़ने के लिए जरूरत नहीं है सास असुर गय है न तुम तुरंत आओ नहीं यार मैं ही जाओंगा अचा ठीक है चल वक्त मिला तो जाओंगा नहीं तो मैं घर आजाओंगा ओके 29 अधर 15 अधर क्या हुआ इसको हाँ सामीरा चैकिंग हो गई यह बताओ उदर लला नाया है क्या अहां ओके मैं फोन ट्राइए करता हूं फोन डगता हूं बई समीरा हैपी जननी अ और अ और अ कि अ कि आ तर्ष बुर्चार बारे बारे प्रॉट को तो अजय को अपश्ड़ एर दो अपश्डना को तो अजय को तुर्च रहां पारे भी अजय को अजय को तो नहींत। हेलो डोक्टर हेलो अब ज़रा चलिए इट्स आल लाइट ओके बैठिए यह बात्रूम में गिरे हैं यह वैसा चोट नहीं है रिपोर्ट से लग रहा है कि यह जो रिपोर्ट आई है यह रिपोर्ट भी बिलकुल सही नहीं है यह तो दो विक में ठीक होने वाला गाव था मैक्जिममम थ्री विक आई सी आस्ट्यार्य होने वाली बात तो यह है यह जो मेडिशीन ले रहे हैं उसमें गाव ठीक नहीं हो रहा बलकि इनके गाव को नुक्सान पहुच रहा है यह पर्फेक्टली ओल्राइट आज पर माई अब्जर्वेशन इज होस्पिटल रिपोर्ट्स आ टोटली रॉंग टेक किया थैंक यू थैंक यू डॉक्टर आज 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 पर्फेक्टल की रिपोर्ट को तुमने क्यों बदलवाया मैंने बदलवाया मुझे बदलने की क्या जरूत पड़ गई मिश्टर भारत आप मुझसे कुछ बातें चुपाने की कोशिश कर रहे हैं आप ओपनली मुझे साफ साफ बताई है मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं सर मुझे आपकी कोई जरूत नहीं है क्योंकि मैंने कोई गलति नहीं की सार मेरे मेरी बात मानिए सो तुम हमसे कि सारी इंफर्मेशन चुपाने की कोशिश कर रहे हो हां सर मैं आपके आगे हाथ चोड़ता हूँ मैं एक सौफ़वेयर एंजिनियर हूँ मैं अपना घर और ऑफिस छोड़के कहीं और इंवाल नहीं होता ये सब क्या हो रहा है मेरी तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है सर नहीं तुम सब जानते हो बॉम्ब्लास लोकेशन पर जब तुम्हारी कार खड़ी थी तुम्हें तभी अरेश्ट करना था मगर मैंने बॉम्ब्लास में बॉम्ब्लास में मेरी गाड़ी कहां से आएगी 30 December को हुआ था Bomb Blast सर उस समय तो मैं Hospital में था यस हाँ तूने Hospital में रेकर Bomb Blast का प्लान बनाया आठ हफते का रेश चाहिए ऐसा कहकर Report Create किया और Delhi का प्रोगाम Cancel करवाया दिल्ली ना जाने के लिए ऐसा मैं क्यों करूँगा मैं ऐसा और वाला क्यों छोड़ूँगा इसी बात पे तो मुझे शक है Mr. Bharat, दिल्ली चाना छोड़के तुम यहां क्यों रुके हुए हो इधर क्या करने वाले हो तुमारा प्लान क्या है सर, अब लग रहा है आपके Investigation में कही न कही गलती हुई है Sir, आप जबर रहती मुझे फसाने की कोशिश कर रहे है This is very bad, Sir Don't act too smart अगर तुमारा वो मकसद नहीं है तो फिर, ये क्या है? ये क्या है, बताओ, हाँ? तुमको चोट लगी थी December 29 नाइट लेकिन तुमने December 15 को ये लेटर तुमने डेली भीज दिया बताओ, क्यूं भेजा? मुझे चोट लगी है इस वज़ा से मैं डेली नहीं आपाऊंगा मेरी जगा ये आवाड लेने के लिए Insist of me, मेरी वाइफ हाईगी ऐसा लेटर तुमने भेजा मतलब तुमको 29 तारिक को चोट लेगे कि ये बाद तुम्हें पहले ही पता लग गई थी इसलिए तुमने 15 तारिक को ही लेटर भेज दिया आओ ये software engineer है, अपनी जगा किसे और को भेजने के लिए कम से कम 8 हफते तो लगाए गाई न बहुत श्याना समझते हैं अपने आपको ये ये लेटर मेरा नहीं भेजा बाइद आवे ये सिग्रेश्र मेरा नहीं है अची आवाज में बोलने से तुम जूट को सच में बदल नहीं सकते भरत और ज्यादा दिन तू हमसे बच नहीं पाएगा सर्थ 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 हम्म रिकोर्ड स्टेट्मेंट सर्थ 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 बने बताया ना अपको सर्थ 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 कर दो कर को चका है जग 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 भरत तुम्हारा दोफ कैसे मरा पता है उसका किसी ने खून कर दिया है अभी भी वक्त है तुम सच बता दो भरत तो तुम्हारे लिए अच्छा होगा नहीं तो हमारा पुलिश ट्रीट्मेंट बहुत खतरनाक होता है मिस्टर भरत I warned you sir me me muslim नहीं मैं सीधा साहथा आदमी हूं मैं और मेरी वाइफ और फ्रेंड के सीवह मेरा कोही भी नहीं है मेरा फ्रेंड बर गया कमसे कम मेरी वाइफ को बचा रिजीक isn't है प्लीज सर्ब्लीज यह no बॉम प्लस्ट होने वाली जगा पर भरत की गाड़ी होना और उसका इस तरह घायल होना ललन की मौत इसमें कहीं न कहीं एक लिंक मिस हो रही है लेकिन पुलीस फोर्स को अपनी जान पर खिलकर भरत ने बचाया था कहीं हम गलती से तो भरत को मुझरिम समझ कर कहीं फसा तो नहीं रहे है न सर मेरे हिसाब से अच्छा और बुरा इंसान कोई नहीं होता हालात उसे बना देता उस दिन उस समय उस हालात में उसने जो काम किया वो बहुत बड़ा काम था लेकिन वो सारी जिन्दी की एक अच्छा इंसान बन कर रहे है इसकी कैरेंटी नहीं ऐसी बात नहीं है उस दिन जो हुआ था उसमें उसका भी हाँ हो सकता है उस पर कोई शक न करे इसलिए उसने पुलिस को बचाया होगा मगर अब हम क्या करें एफ आयार फायल बनाकर कोर्ट में प्रेजेशन कर सकते हैilles ना हमारा शक पक्का है, मगर सबूत नहीं है, उसके बिना हम कुछ नहीं कर सकते हैं, सबूत कैसे नहीं है सर, बॉम बलास की जगा पर उसकी कार, हॉस्पिटल की रॉंग रिपोर्ट और वो दिल्ली फेक्स भेजना, तुम ब्रैंडी पी रहे हो, पानी मिला कर, रिश्मा विस्क रिष्मा बीकि बैए इसका मतलब उस पानी से नशा यह नहीं चड़ता है न, वैसे ही सारे इंसिडेंस में भारत सिर्फ दिख रहा है, लेकिन कंफरर्म नहीं है, हम उसको क्रिमिनल नहीं कह सकते, आफ्कोर्स वो क्रिमिनल हो भी सकता है, ये तो बताईए सर कि भरत अलकोहल जैसा जहरी है ये पानी की तरह शुद है सर वो बात अभी समझ में नहीं आ रही है हुआ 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 है अंकल हम फातिमा जी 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 क्या बात है कि यस कि मैं अभी आ रहा हूं तुम उसे फोन पर टेच में रहो हमारी टीम को इंफर्म करो मेरे आये तक उस पर अटेक मत करना कि देखी जी संबल कर जाईएगा डॉंट वरी सब ठीक होगा अल्ला ने रास्ता दिखाया खुदा आफिस कि मेंस्टर भरत हम कहां जा रहा है इस बात का पता है आपको कि है अधित के पैरेंट्स यहां पर मस्ज़िद में आयो हुए है सर सरसूर अंदर जाने वाले हैं और बाहर स्कूटर के पास सास खड़ी है लेकिन सर हमारे रेकॉर्ड के हिसाब से भरत और उसकी वाइफ तो हिं है, हुए है वियुक है है गां साब जी खान साब मैं अंदर आचुका हूँ यह इसको कैसे चलाते हैं बता है तुम्हे कुछ हम सीखते हैं और कुछ हालात सिखा देते हैं मगर मैं तो मैं इस तरह शूट करूँ तो बचने का कोई चांस नहीं प्रिष्ट बचान वे तो फिर्ष्ट अजये तो दो पको बचान बचान वे तो बचान वे तो बचान बचान बंचान प्रिख सर मस्जीद में इतनी वीड़ हो चुकी है कि मैं समीरा की पेरेंट्स को ढून नहीं पा रही हूँ स स encima ‹चरी और अ कि ढून गरोगा को पार्या चाहे कि आरी कि ऱुकी औरह ठानएंपानी खके अजिद आराब होन और उत क सते वाईर भ loin और है कि या दोलिए ़तरॉ restroom को आरए कि अ रॉन मो! उप मो! मो! कि मेरी बेटी और दामाद को जान से मार देंगे अब हम क्या करें सर हम बहुत डर गयते हैं समझ भी नहीं आया कि क्या करें मदिर मस्जित मगर उनकी बातों से मुझे पता चला है कि ख़ड़ सीम की मिटिंग में बलाइस्टू होने वाला है सर मरोसा कीजिये सर वरोसा किजिये मैं ठीक कह रहा हूं थी कह रहा हूं उस अंजलो स्क्यूज मी सर, सर, सोनिया की माउस गोली से नहीं, बलके साइनेट से मरी है क्या हुआ साइने, वलों मिल गे? को नहीं तू? बगादा हुआ साइने मैने पुचा को नहीं तू? मता! मता! इस दुनिया में पैदा होकर कीडे मकोडों की तरह जीने से अच्छा है कुछ करके दिखाओ ताके लोग तुम्हें पहचाने के तुम कौन है नादिया, अमेरिका एस्टेंट फॉर्ड यूनिवर्स्टिटी में एम्बीय कर रही है बहुत टैलेंटे लड़की है खालिद एक उग्रवादी है नादिया और खालिद एक दुस्रे से प्यार करते थे खालिद नादिया से शादी करना चाहता था और जब नादिया खालिद का इंगेजमेंट था मुम्मई के अंदर ब्लास्ट करने के बाद खालिद इंगेजमेंट में पहुंचने वाला था मगर उस दिन खालिद तो नहीं पहुंचा मगर खालिद की लाश आई नादिया तुम क्यों परिशान हो रही हो हमारी किसमत में जीना लिखा है तो अल्ला हमें जरूर बचाएगा हमारा मरना लिखा है तो तुरंत अल्ला हमें मार देगा अल्ला ने तुमें इसलिए जिन्दा रखा क्योंकि जो काम मैं करना चाहता था अब वो तुम करोगी भारत में हमारी तरह कई मुसल्मान हैं जिनकी वहाँ के लोग कदर नहीं करते हमें उन मुसल्मानों को उनका हग दिलाना है उनका साथ देना है एक दिन टीवी पे भारत का इंटर्विव सुना और राजपती के हाथों से यह आपको परशकार मिलने वाला है शायद आपको पता होगा कंग्रेच अवाट आपको मिला आपको कैसे लग रहा है इंटर्विव देखकर उसके दिमाग में एक योजना आ गई उसने तुरंद भारत के बारे में पूस्ताख शुरू कर दी इस योजना को उसने आतंकवादियों को बताया अगर इस लड़ाई में तुम मारी गई तो अल्ला की रजा तुमें हासिल होगी और तुम शहीद कहलाओगी लेकिन एक साल तक अगर तुम किसी हिंदू के साथ रहोगी तो तुम सची मुसल्मान नहीं रहोगी और जो मुसल्मान नहीं रहता हम उसे इस सर्जमी पर जिन्दा रहने नहीं देते नादिया खालिद की तमन्ना को पूरा करने के लिए खुद खालिद बन गई कि नाजिया इंडिया पहुंची और दो महेने तक भरत की पूरी जानकारी हासिल की भरत से पहचान भी बना ली और अपनी नापाक इरादों के लिए भरत से शादी भी कर ली उसका वो देश से भरत की जगा खुद दिली जाकर राश्पती से आवाड लेना था दिली जाने के लिए उसे भरत को मारना था इसलिए उसने दो बार भरत पर अटैक करवाया तिसली बार उसने खुद कोशिश की उसे मारने की इस पर भरत होस्पिट लाईज हुआ अब वो दिली नहीं जा सकता था इसलिए भरत में खुद नादिया को दिली फेजा प्लान के मुताबिक नादिया दिली पहुँच गई है क्या प्लान बनाए बिड़ो अभी तक तुम लोगोंने हमारे देश की आर्थिक व्यवस्था और हमारे देश के राजनेताओं को आधार बनाकर हमारे देश को टार्गेट किया और अब सीधा सीधा हमारे राष्टपर्दी तक पहुँचना चाह रहे हो तुम लोगों लेकिन तुम चाहे जितने भी प्लान बना लो हमारे देश का कुछ नहीं कर सकते कुछ भी नहीं कर सकते मगर लंडन को क्यों अब तक आप दोनों ने बहुत अच्छा काम किया है आज से आप दोनों का काम खतम होता है 26 की मॉर्निंग आप दोनों हाइडिंग में चले जाएए मैं दिल्ली जा रही हूं अल्ला ताला से दुआ करना कि हमारा मिशन काम्याब हो जाए और हमारे वतन मरूरे को शका बossे थोती है तो हमारी शो हमारी ने टोनों है जाएए एषआ से लिए मॉटर उता, जाएए मना के अख दो जहा है वसाई है याएषब सर्झे तो घूले घुट अब तक तो नहीं हुई मैं जा रही हूँ यह बता हो मुदा लाला नाया किया नहीं वो तो नहीं आया तुम्हारे पास रहने का उसने प्रॉमिस किया था मुझसे कहीं घूम रहा होगा वो प्लाई करता हूं उसके फोन पर ओके वाय समीरा अओत प्लाई का वाय सबस्टा सर्थ पर लेकिन पॉब ब्लास्ट क्यों किया नहीं बता मतलब राश्टपती को मोबाइल बॉब के तो ब्लास्ट करने का प्लान बना रहा हो क्या बोला नहीं बता सच सच बता इतना बता है अगर यह पता होता तो नहीं बताता मैं सच में नहीं जानता वो किस तरह प्रेसिडेंट को मारेगी सच कहूं यह सब मैं नहीं जानता मगर वो मारेगी जरूर नहीं छोड़ेगी सर मेरी बात मानिये सर इस हंड़ेट परसेंट बिलेवबल इंफरमेशन सर यस सर सर ओके सर हम हम उनको कितना भी कन्वेंस करें वो नहीं मानेंगे अब इतने कम समय में समीरा को कैसे रोके सर हम तो CBI के हैं फिर वो हमारी बात क्यों नहीं मान रहे यह MLA function नहीं है President of India function है हम क्या हमारे बड़े officers भी कहेंगे तो वो नहीं मानेंगे अगर जरूरत है तो extra security लगा सकते हैं यह बोल रहे हैं अब हम क्या करें सर सिफ 6 गंटे ही बचे हैं सारे respective department को मैसेज पास कर चुका हूँ अब खुद भी जाकर कन्वेंस करते हैं लेट्स को सर मैं भी चलूँगा सर मुझे माइन रीडिंग आती है तुम अपना काम करो वहां के तुम क्या करोगे मैं अपने भगवान को मानती हूँ वक्त आएगा तो मैं मांगोंगी नहीं छीन लोंगी बाई लवी टेके ये कुर्बानी तुम्हारे लिए नहीं है नादिया और नाहीं मेरे लिए है ये कुर्बानी मुस्लिम समाज के लिए है नादिया अल्ला के लिए है इसमें जीत हमारी होनी चाहिए हम कौन है नादिया ये दुनिया को बताना जरूरी है मैं तुम्हारा इंतिजार करूँगा नादिया जीत सिर्फ हमारी होनी चाहिए नादिया जीत हमारी होनी चाहिए जीत हमारी होगी नादिया मैं इस जीत के इंतजार में हूँ इस जीत के इंतजार में हूना दिया इसूड़ हूँ झाल झाल अफिजर खांट फ्रॉम भाई हलो सार मुझे आपका मेंसेज मिला मैंने सारी सिक्रोडी चेकिंग लिए लगा दिया पांच मिनट के अंदर प्रॉब्लम सॉल हो जाएगी सार लोगों को कन्वेंस कर रहे हैं सार शोर इस्टार्ट हो चुका है सर कुछ नहीं किया जा सकता है मैं जानता हूं कि सर आपको नियम पता है लास्ट टाइम चेक करेंगे उसके बाद नहीं आई आई थींग ओके वी गोफोर वन लास्ट चेक कर दो जानता है जानता हूं कि आपको इंफरमेशन गलत दी है फंक्शन स्टार्ट हो चुका है आप जा सकते हैं प्लीज अडिस अवाद गोस दो मिर्युद्व मुंबाइ थीघए को स्ट्विश प्लीज आपको मुंबाइ अज़ पूल। और पनेज़ गुड़। And now PDRT from Punjab. She rescued two children, came drowning in the river water. We all give wishes to PDRT for her realness. सेवंटीन पर रुख जाना वहाँ एक आत्मी तुमको एक बॉम घड़ी लाकर देगा दो स्टेप आगे जाने के बाद जैसे ही तुम्हारी उस घड़ी की रिंग बजेगी जैसे ही कॉल एक्सेप्ट करोगी नेक्स्ट रवोर्ड सेविंग कैंडिडेक तु मिसेस समीरा भरक फ्रम अंध्रप्रदेश शी रप्रेजेंट हर हस्बन भरक यह रज़ रसक्वित नेच्ची पोली स्पोस्ट रॉम्हारी स्टाइक प्रॉम्हारी स्टाइक के रिए कि जूए थाव घराओाआ scenery हूज कि जूए अायन कि जुए ओज भी जुए घराओगा आज हर आदमी हर देश आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है हर देश में अच्छे लोग के साथ साथ कुछ ऐसे लोग भी हैं जो गलत तरीके से अपने मनसूबे को पाने की कोशिश करते हैं जिनको आतंगवादी बनने तक में परेज नहीं है और उनको दूसरे की जान लेने में भी कुछ परेशानी नहीं होती क्योंकि वो पैसों के लिए अपनी जान बेच चुके होते हैं ऐसे लोगों को आज समझाने की जरौत है कि जिनकी वो जान लेते हैं उनके घर में उन छोटे-छोटे बच्चों का क्या होगा जो उनकी गलत नीती का शिकार हुए है इस आ पैदा हुए उसे मिटाना है चाहे वो आतंगवादी क्यों नहीं हो हमारे देश को बचाने के लिए हमारी मिलिटरी विवस्ता हमेशा तत्पर रहती है लेकिन आज चाहिए कि इस देश के हर इंसान को अपनी सुरक्षा खुद करनी चाहिए तो आओ हम कसम खाते हैं हम सम मि कर इस आतंगवाद को मुल्ट व हुट ऑजवाब देंगे ओर हम अपने देश की एकता और अखंड़ता पर आच नहीं आने देंगे आओ हम मिलकर एक आम आदमी की रक्षा करें और वो आम आदमी हमारे देश की रक्षा करेंगे आओ हस से हाथ मिलाकर सारी दुनिया को एक करेंगे सत्य मेव जय देव जय हिंद